Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम एक ऐसी रेमेडी के लिए बारे में बात करने वाले हैं जो आपकी शारीरिक शक्ति को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होने वाली है। ये रेमेडी आपकी संभोग क्रिया से जुड़ी हर एक समस्या को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और ये इतना बेहतरीन तरीका है जिससे आप घर बैठे बड़ी आसानी से अपने निजी अंग से जुड़ी हर एक समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, ये खाने से आपकी सेक्सुअल एबिलिटी एक समान पुरुषों में पाँच गुना बढ़ जाती है और आप अपने आप को मजबूत बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो रेमेडी है ये आपकी मर्दाना शक्ति को बढ़ाने का बहुत ही आसानी से काम करती है। ये रेमेडी क्या है और कैसे बनेगी, इन सभी चीज़ों को जानने के लिए यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन यानी सब्सक्राइब बटन पर आपको क्लिक करना है और बेल आइकन यानी घंटी को दबाना है, जिससे कि आप जब भी मेरा कोई नया वीडियो आएगा तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो चलिए अब हम जान लेते हैं कैसे हम इस नुस्खे को बनाकर तैयार करें और इसका सेवन करें। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो रेमेडी है ताकतवर बहुत ज़्यादा है, आपकी शारीरिक कमज़ोरी को दूर करने में सबसे ज़्यादा मदद करती है। और इसमें जो हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है गिरी। फ्रेंड्स, गिरी यानी गोले की जो गिरी होती है ये वो है। आप नारियल के गोले को इसको कद्दूकस करके इसकी गिरी को बना सकते हैं। इसमें इतने ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं कि आपके दिल से जुड़ी और बीमारियों को भी ख़त्म कर देती हैं। साथ ही दोस्तों ये आपके शरीर में भयंकर ताकत देने का काम करती हैं, जिससे कि आप अपनी बीवी को पूरी तरह से सेटिस्फाई करा सकते हैं। ये आपकी शारीरिक कमजोरी और कम समय लगने की समस्या को ख़त्म करती हैं। साथ ही साथ आपके शरीर में ऊर्जा देती हैं और थकान कमजोरी को दूर करती हैं, क्योंकि इसमें कई तरह के न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं, जैसे कि इसमें है अच्छा cholesterol, fibre, magnesium, selenium, copper, जो कि आपकी शारीरिक शक्ति को बढ़ा देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो दूसरी चीज़ आपको चाहिए होगी वो है पीनट्स। पीनट्स इन सर्दियों के टाइम में बहुत आसानी से मिल जाती हैं और ये भी ताकत का ख़जाना है। पाचन शक्ति से लेकर आपके शरीर की मांस को बढ़ाने के लिए ये बहुत कारगर चीज़ है। दोस्तों आपको बता दें 250 ग्राम मांस में इतना विटामिन्स नहीं होता जितना कि 50 ग्राम मूंगफली के अंदर होता है। ये न्यूट्रिएंट्स का ख़जाना है। इसके अंदर आयरन, एंटीऑक्सीडेंट्स और ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने के लिए बहुत काम की चीज़ है। जब आप इसका सेवन करते हैं तो आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज़ होता है और आपकी सेक्स से जुड़ी हर एक समस्या भी ठीक होती है। तो दोस्तों यहाँ पर अब इस नुस्खे को बनाना कैसे है ये हम आपको बता देते हैं। दोस्तों यहाँ पर इस नुस्खे को तैयार करने के लिए हम एक खाली बोल लेंगे और यहाँ पर हम एक खाली बोल के अंदर सबसे पहले हम लेंगे पीनट्स यानी मूंगफली। और दोस्तों यहाँ पर आप इसे 10-15 ग्राम के आसपास ले सकते हैं। इस तरीके से मैंने दो चम्मच ये पीनट्स लिए हैं और इसमें जो दूसरी चीज़ हमें चाहिए होगी ये है गोलागिरी। तो यहाँ पर दोस्तों हमें एक चम्मच ये डाल देना है।
और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों, आप चाहें तो इनको रोस्ट कर सकती हैं। आप इनको रोस्ट करके इनका पाउडर बनाकर भी इसको ले सकती हैं, या फिर आप इन दोनों को मिलाकर दूध में पकाकर भी इसका सेवन कर सकती हैं। अब मैं आपको बताती हूँ इसका सेवन किस तरह से करना है। दोस्तों, ये जो नुस्खा आप देख रहे हैं ये एक बहुत ही ताकतवर रेमेडी है, जो कि बिल्कुल नेचुरल और 100% सेफ़ है आप लोगों के लिए। इसको आपको रात में सोने से पहले एक गिलास गर्म दूध के साथ लेना है और आप चाहें तो इसका पाउडर बनाकर भी ले सकती हैं। तो अगर आप इसका सेवन करती हैं तो आपकी शारीरिक शक्ति तो आपकी बढ़ती है, साथ ही यौन रोग भी ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और फ्यूचर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।